आप अपने घर का कूडा कबाड़ तो सांख कर दोगे, और भी तो कितना कूडा कबाड़ देके चल रहे हो। ऐसे लोगों को अपनी लाइफ से डिसकार्ड कर दो, तो 24 घंटे रहते हैं, आप अपने घर की कोई भी चीज उठा लो, और अगर वो चीज पिछले तीन साल आपके काम में नहीं आई, तो गरेंटी है अगले तीन साल भी काम में नहीं आई, तंत्र हमेशा सिर्फ उस व्यक् स्ट्रेस, टेंशन, एंग्जाइटी और डिप्रेशन का मरीज़ आज की वीडियो में बात करने वाले हैं, डी क्लट्रिंग के बारे में दिवाली आ रही है, सबके घर में सफाईया शुरू हो गई है, तो हम बताएगे किस तरीके से सफाई करनी है, खुद की, घर की, ऑफ में अगर आप चाहते हो, आपका विजनस बढ़े, तो यही वीडियो आपको बहुत मदद करने वाली है, तो पूरी वीडियो देखना बहुत कुछ मज़ा आएगा, एड़े में थोड़ी सी कुछ परसनल बाते भी करिये हमने, देखोगे तो और ज्यादा मज़ा आएगा, ओनताया अप्शाद रिलीट करपाओ, वेलकम अगीन, तो सबसे पहले टॉपिक से चुरात करते हैं, यह दी कलटरिंग जो घर की सफाईया शुरू हो गई है सबकी, इसके अंदर क्या क्या चीजों का दियान रहना चाहिए रहोगो, जो दी कलटरिंग है ना, आफ हर साल ज मिया गर की सफाईया करती थी, आज हम कर रहे हैं, मेट्स कर रहे हैं, सर्वेंट्स करते हैं, जैसी दिवाली आती है, हम अपने घर का वेज समान निकालना चालू कर देते हैं, पूरे साल हम कुछ नहीं करते हैं, पूरे साल हम इकटा करते हैं, लेकिन जैसी दिवाली आती ह हम वेस समाज जो उसको निकालना शुरू कर देते हैं अब जब से हम पैदा हुए तब से देख रहे हैं डिंग लेटरिंग चल रही है लेकिन ये एक प्रथा है ये कल्ट है समझ रहे हो पुराने प्राचीन समय से चलता आ रहा है कि दिवाली पे आपको अपने घर को साफ करना है जाडू को पैर नहीं लगाते ये भी सुना होगा आपने जाडू को पैर नहीं लगाते पाप लगता है ये भी सुना होगा आपने जाडू खड़ी नहीं करते जाडू को पैर नहीं लगाते जाड़ों की पूजा करते हैं सारे गाम करते हैना, क्यों करते हैं अगर आप चाहते हो कि आपके घर में लख्षमी जी आए, तो लख्षमी जी कहां पे आएंगी? शिरफ ऐसी जगाँ पे जहां पे साफ सपाई़ हो गंद की वैली वी है अन और्गनाईस है तो क्या लक्षमी जी आएगी नहीं आएगी लक्षमी जी के वल साव सुथरी जगापे आती है साव सुथरे का मतलब सिर्फ घर नहीं होता आपके घर के साथ-साथ आपका मण भी साफ होना चीए आपके विजार भी साफ होने चीए everything should और इस निये इस बारना हम सिरफ घर की Declatering नी करेंगे, हम हर चीज की Declatering करेंगे. सारे बेकार के Relations, जो बेकार की Thoughts, सारे बेकार के Relations, सारी बेकार की Mental Thoughts, सारे घर का कबार्ड, सारे ओफिस का कबार्ड, Cleattered Clients, Cleattered Suppliers, जितना भी है इस बारना सब को Discard कर दो. एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ, जितने भी जो मल्टी मिलियोनेर्स है ना, जिनके साथ मैं काम करता हूँ, उनमे न मैंने कॉमन चीज़ पता है क्या दिखी है, ना उनकी पेमेंट फस्ती, ना उनके सप्लायर कभी उनको दोखा देते, उनके बायर्स हमेशा उनसे रहते हैं, और तरफ से वो पैसा एट्रेक्ट करते हैं, जो एक मिडल फ्लास आदमी या एक छोटा वैपारी है, उसके साथ क्या प्रॉबलम है, वो 24 गंटे रोता रहता है, माल नहीं भी करा, 24 गंटे रोता रहेगा पेमेंट नहीं आरी, 24 गंटे रोता रहेगा वाई सप् मैं एक फॉर्मूला दे देता हूँ आपको, जितने भी बड़े लोग है ना, उन्होंने अपनी लाइफ में जो ये डीग लेटरिंग का फॉर्मूला है ना, इसको बड़े तगड़े तरीके से अपना रखा है, उन्होंने बदे क्या कर रखा है, एक वैपारी के साथ में अराउंड 40,000 क्रोड उसकी नेट वर्त है, 40,000, और गास के बाद बता दूँआं, पोने, 40,000 क्रोड उसकी नेट वर्त है, चीग है, तो मैं रहा है, जी मैं आपसरा को सीखना चाहता हूँ, वास्तों तो चलो, मैं किसी पैसों का तो इशू था ही नहीं, कोई और एक्स्प क्रीम पार्टी हैं, क्या रहे हैं, आपने अगर किसी व्यक्ति को 35 दिन की उधार पे माल दिया, और अगर वो व्यक्ति 25 दिन में या 26 दिन में आपकी पेमेंट क्लियर कर रहा है, आपको फोन नहीं करना पड़ रहा, बिना फोन करें, आपकी पेमेंट क्लियर कर रहा है, उ भाईसा वो रॉमिटर लॉर कितना बेजना है तो वो क्रीम पार्टी है बोले हम सिरफ क्रीम पार्टी हो से काम करना तो मैंने के बाईसा हर बंदा क्रीम पार्टी हो से काम करना चाहता है अब यह क्रीम पार्टी मिलेगी कैसे करें मिलती नहीं है मैंने का सौट करने का क्या मत अमीर आदमी हर चीज़ देखके चलता है कि भाई, दस उरुपे का माल मेरे घर में बढ़ा हुआ है अगर मैं इसको देता हूँ तो क्या मेरे को पेमेंट की टेंचेन होगी क्या मैं रात को जैन की रिन सोऊँगा क्या मेरे को बार बार इसको विखे के टाइम पेमेंट वो हर चीज़ देखता है अब वो बोले जी सौट करना पड़ता है सौट करने का क्या मतलब है बोले जी हम किसी को माल देते हैं 30 दिन की टर्म्स है हम 35 दिन तक फोन नहीं करते हैं 35 दिन अगर हम फोन करने है और वो व्यक्ति हमें बोल रहा है कि भाई मैं एक दो दिन में करा देता हूँ हम उसमें काटा मार देते बोले हम पहली बार दूसरी बार तो छोड़ो हम पहली बार में उसमें काटा मार देते हैं कि इसको माल नहीं दे जो बंदा हमें टाइमली पेमेंट दे रहा है हम सिर्फ उससे वेपार करते हैं हाँ कई वर क्या होता है मालो एक बंदा है जानकार है 35 दिन फोन किया उसकी वे प्रॉब्लम है तो दूसरी बार हम सिर्फ ट्राय करेंगे अगर वो दूसरी बार में कुछ इसमें क्लाइंट्स भी आगए इसमें सप्लायर्स भी आगए इसमें सब पुछा आगए नॉर्मल बंदा क्या कर रहा है इसको भी माल दे दे इसको भी माल दे इसको फरजी पार्टियों को माल दे रहा ना तबीर हो रहा है तो इस बार हमें क्या करना है घर को तो हम साफ कर इस बार ना हम अगर अपने सिस्टम्स को और्गनाईस कर लें, लक्ष्मी जी को तो आना ही पड़ेगा, उनको आना ही है, ठीक है, घर पे क्या करना है, एक छोटा था फॉर्मूला दे रहा हूं, घर पे आपको क्या करना है, लोगों को यह नहीं पता कि क्या चीज उनके काम क नहीं लगड़ी का काम होता है घर पे, खटे वज गए, उसको अपने घर पे सालों साल स्टोर करके रखते हैं, कि भाई कभी काम आ जाएंगे, सर्दियों में जला लेंगे, लोडी पे जला लेंगे, जब सर्दियों में लोडी पे जलाने का डाइम आता है, तो लगड़ी अगले तीन साल भी काम में नहीं, उसको फैक दो, अगर चालू कंडिशन में हैं, अच्छी कंडिशन में हैं, डोनेट कर दो, अनात अश्रम में देयाओ, कहीं मर्जी देयाओ, ओल्डे जों में देयाओ, भहुत सारी जनाएं हैं, आप डोनेट कर दो, और अगर वो बेकार च गरेंटी काम में आएगी नहीं, गरेंटी है, यह फॉर्मुला है, घर को और्गनाईज करो, ओफिस को और्गनाईज करो, ओफिस के अंदर अपने स्टाफ को चेक करो, कि कोन स्टाफ कितना प्रोडक्टिव है, अगर कोई स्टाफ प्रोडक्टिव नहीं है और आप उसको लि प्रवाइब दे जो टाइन पे मांगना ना पड़े अपने पैसे को ऐसे गिड़गिड़ा ना पड़े कि हम सामने वाले से उदार माग रहे हैं लेकिन ये करना पड़ेगा तो ही आपका वैपार सही चले मेरे भाई काम करता है मैं काम करता हूं strict instructions है भाई पैसे दे जा माल ल पैसे दे माल ले बात करता हूं छोटा सा business है इतनी सी बात है मैं अफसारे clients को यह समझाता हूं भाई माल बिखे तो ठीक नई भी के अपने अपने घर पे रखो उधार में देना है तो ऐसी party को देना है कि भाई तू मेरे मेरा 20 क्रोड़ का माल ले जा मैं चैन की निंश हो मेरे पैसे तेरे गर में ज्यादा safe है मैं आदी रात को phone करूँ तू पैसे दे जाए ऐसे बन दे को माल दो यह एक्ट्वल डीक लटरिंग अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रही है तो पिए इस वीडियो को like करे चैनल को करे subscribe और अगर आप चाहे तो हमारे नई चैनल को जो काम के नहीं है उसको फैक्ते है क्या यह एक opportunity है दिवाली कि हम घर की energy को भी shift करते है एक्चुली में जब आप अपने घर की decluttering करते हो तो एक्चुली में आप अपने घर को positive बना रहे हो अब भाई लक्ष्मी जी जब आएंगी तो उनको जब दिखेगा के इतना साफ जागा रखने के लिए पैसा रखने के जगाची है ना कबार इतना वर्रक है जब वो हटेगा तो नई चीज़े आगे रखी जाएंगी अब एक decluttering में ना एक और थाट आया मेरे को बड़े सारे लोग पते क्या करते हैं पाल तू के relations को करी करते चलते हैं मतलब कोई दोस्त है रोता रहता है वो 24 घंटे जब भी आएगा रोएगा आपको पंचिंग बैक बना रखा है आपके आगे आगे अपने दुखडे रोता रहेगा और आप सुनते रहोगे उसके दुखडे सुनके आपको मैं कहता हूँ भाई डिसकार्ड करता हूँ मैं जैन्मिल नी बोलता अधुए आप भी बहुत बड़े बड़े लोगों से मिलते होगे जब आप किसी बहुत बड़े विजनसमें से मिलते हो आपने नोट किया आप वेपार के लावा दूसरी को यह बात ही नहीं करता है वह दलाब मजाग भी करेगा ऑपा carry में आ आज यह हुए आज पता है मैं मैं ऐसे ऐसे मालवे उसके पास दोसरा कोई टॉपी की निया बात करने के लिए और एक नॉरमल लोने से आप बात कर रहे हूं किया कर रहा है कभी किसी की चुगली कर रहा है किसी के बारे में उल्टा बोल रहा है किसी की बैक बिचिंग कर रहा है किसी मैं कहता हूं ऐसे लोग करने में तो आप 100 करोड़ पार कर चुगे हैं, अगर आप भी फालतों के बाते कर रहे हो तो तो कैसे करते हैं, चक्कर हो है ना, तो एक्चुल डीग लट्रिंग ना सिरफ कूडा का बाड़ साफ करना नहीं है, आप अपना घर का कूडा का बाड़ तो साफ कर दोगे, और भी यह बंदा क्या मेरे काम का है, क्या मैं इससे प्यार करता हूँ, या मेरे को इससे सौट आउट जड़ना चाहिए, या बिसकार्ड, तो हम क्या करते हैं, ना हम सौरी बोल रहें, ना हम सौरी बोल रहें, ना उसको जाने दे रहें, कि तू सौरी बोल, भाई, ऐसा नहीं होत या नियुमरोलोग से जानना चाहते हैं अपने बारे में कैसा रहेगा आने वाला साल, कैसा रहेगा आपका करेंट यह तो आप हमारी एप को डाउलूड कर सकते हैं, लिंक इन देस्रिप्शन, मेरा सिधा सब्सक्राइब लॉजिक है, जो भी लोग मुझे ट्रेंड करते हैं, कई बार किसी लोगों से बात कर गया सा रहता है, ठंग गए, जो भी मुझे ट्रेंग करता, मैं फिर सब्सक्राइब हो जाता हूँ, यह सबसे बेस्ट है, इस इस डीकलटरिंग, ठेक है, ठेक है, तो डीकलटरिंग घर की हो गई, दिवाग की हो गई, क्लाइंट्स की हो है, तो अगें मैं मैं को शुरु आप से आ रहा हूँ, कि यह जब बनाया गया था दिवाली सफाई का लोजिक, क्या इसलिए बनाया गया था, क्यों मैं मान के चलता हूँ, पुराने लोग सफाईया रखते थे, उनके घर में अभी तो इतने सारा समान आ गया, उन जबाने कि सफाई, एजिर हमारे आज के जबाने के दिवाली की सफाई नहीं होती होगी, शैसर वो हो सकता है, रड़जी शिफ्ट करने के लिए शुरु आख करने के लिए, नहीं भाई, यह जो इसका जो बेस है ना, बेस यही है, कि अगर आपके घर में साफ सफाई होगी, तो लक माता गर में एंटर हो, तो माता को एनर्जी कैसी फील हो रही है, यह तो अभी जगड़ा, इन्हों न तो अभी दो मिनिट बाल जगड़ा हुआ है इस गर में, चिल्लम चिल्ली हुई है, वाँगा और आपको दिखाई दे रहा है, तो आप क्या करोगे, यार मेरे नी रहना मैं जाओ हुआ है यहां से, बस यही सेंग कॉंसेट है, यह पुराने जमाने से चला आ रहा है, अब जैसे जो एनर्जी शिफ्टिंग की आप बात कह रहे हो ना, उसको थोड़ा सा ऐसे बात करें, जैसे मालो यह प्लांट है, इसकी अपनी एक एनर्जी है, इस प्लांट को उठाके मैं कहीं भी लेके जाऊ हुआ, तो यह अपनी एनर्जी लेके जा रहा है, तो अबजेक्ट शिफ्टिंग में आप एक आपजेक्ट को उठाके दूसरी जगाप में रख रहे हो, अबजेक्ट की जो एनर्जी है, वो उस वर्टिकलर जोन में जा रही है, जैसे पर फाउंटेन उठाके अगर आपने साउटीस्ट में रख दिया, तो वो क्या करेगा, अगनी को पुझाएगा, ऐसे पर जाएंगे, वो तो फिर बैलंसिंग का कॉन सेक्ट है, तो दिवाली आ रही है, तो दिवाली के अंदर सफाईयों के इलावा दूसरी चीज होते है, दि के गर जाना है, छो के आना है, और अपने गिफ्ट्स छोड़ के आजा रहे है, तो क्या, मतलब ये मेरा अभी कुछ टाइम पहले ही दिमाग मा थोड़ चल रहा था, क्या जो हम ये जो गिफ्ट्स देते है, क्या ये भी एक तरह का कार्मिक डेट्ट क्रिएट करता है हमारे तो ये ही चलता है, क्या चिप्स के पैकेट जा रहे हैं, टोकरियां जा रही हैं, खाने पीने का समान जा रहा है, बट गिफ्टिंग में ना, बेसिकली देखो, क्या होता है, पुराने जमाने में क्या होता था, लोग दूर दूर रहते थे, या तो एक ही घर में रह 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 हैं रिष्टदार हैं तो दूर दूर रहने है रैवल मीडियम्स नहीं थे गाड़ी कोड़े नहीं दे रोड़े कराब होती थी तो दिवाली का जो तैवहर होता था न इसमें बेशिकली क्या होता था फरीवार इखट्टा होता और पूरे आज मानलो आपको मानलो कोई बॉम्बे में चाचा मामा है उनके गर में पर फंक्शन है आप दिल्ली बैठे हो वो आपको फोन करेंगे बिड़ा कल फंक्शन है आना है ठीक है अब या तो बोले कि भाई मैं टिकेट करा रहा हूं सुबे बैठ आपको बाटे बाटे जाते थे खाने पीने के पकवान बाटे जाते थे अब क्या है कोन तो मिठाई बना रहा है घर में कौन क्या बर hay और मिठाई और आजकल क्या मिठाई कोई खाता भी नहीं जाना शुगर पोगर आजकल बहुत अवेर रने से तो मिठाई कोई खाता भी नहीं तो आजकी रेट में क्या हो गया यह चलनल गिप्ट पे चला गया और दूसरा जो ये चिप स्थूप से पैकेट हहाँ, जूसीश के बैकेट एक उल ट्रिं, इनकी मार्केटिंग ही इतनी है, चॉकलेट वालों की मार्केटिंग ही तो यह निया था तो मार्केटिंग ग्लत है, कि मीठा देना था, वट आप नमकीन, नमकीन देंके आ रहे हो किसी को हाँ यह आप एक अच्छा पॉइंट है मलब देनी मीठी चीजे ही चाहिए रिलेशन्स में मिठाज रहती है नमकीन चीज़ें अगर आप दे रहे हो तो वो मलब रिलेशन्स को थोड़ा सा अजीब सा ही बनाएंगी बट एक्चुली ना मैं यह मानता हूँ इसको हम एस्ट्रोलोजी से अगर लिंक करेंगे तो कुछ बनेगा नहीं क्योंकि एक फॉर्मालेटी है मलब अगर आप दिल से कुछ नहीं करें आप एक अगर कहीं किसी जगा पर बहुत ज़्यादा दिल से आ रहे हो ना कि आरे भाई है अपना इसको देना है तो वो एक हो गया आपका एस्ट्रोजिकल पॉइंट आफ यू से लेकिन ऐसा फॉर्मालेटी भाई इसको दे दिया वो ऐसा पुछ नहीं होता वर्ट गिफ्टिंग में ना आप एक चीज़ का ध्यान रखो भगवान की फोटों किसी भी सूरत में गिफ्ट में नहीं देनी बगवान के आर्टीफेक्ट से लोग गणेश जी लक्षमी जी देया है बिलकुल बगवान की फोटो बिलकुल नही देनी बगवान की फोटोस इवण पताँ मेरी को एक्चुली में इतना गुसा आता है इतना गुसा आता कि हमने ठाखर धान की फोटोस को ना पता इनकिन चीज़ों लिम यूस करते हैं । दिवार पे कोई उरीन करने न जाये, वहां भगवान की फोटोस लगा दी. दीग है, नाली के उपर लोगूने लगा दी, फिर सीडियों में लगा देते हैं, कोई यहां पान न थूके, सीडियों में वहां भगवान की फोटोस, इरिटेटिंग है गहुत जादा ना तो भगवान को था हमने आथा शोपीस बना लिया कि इसको किसी भी चीज़ के लिए हम यूज़ कर सकते हैं तो भगवान की फोटोस के ना तो कलेंटर चपवाने क्योंकि कलेंटर जब खतम होगा क्या करोगे आप उसको कबाडी को दोगे उड़े में फैकोगे होगा ना तो ये काम मत करो भगवान को सिरफ मंदिर में रखने के लिए उजा करने के लिए ध्यान करने के लिए हैं उनको इस चीज़ में गिफ्टिंग परपस में नहीं करना जाए भगवान के साथ साथ electronic items ना तो दो ना तो लो देनी भी नहीं लेनी भी नहीं अगर भाई जान कहीं से आ रही है और आप refuse नहीं कर सकते मान लो ससुराल से आ रही है नई रिव्यूज कर सकते रिव्यूज कर रहे हैं तो मानेंगे भी नहीं हो हम दो देंगे भाई साब हम अपनी बेटी को दे रहे है तो उसका एक छोड़ा सा उपाय बते किया है आप उसकी एवज में उनको 100 रुपे दे दो जो भी उसके वादा आप ले सकते क्योंकि जितनी भी जो electronic items है ना वो राहू को represent गर तो अगर आप electronic items गिफ्ट में लेते देते हो ना तो वो राहू का अदान प्रदान हो रहा है अब राहू अगर अच्छा है तो तो चलो हो जाएगा बड़ जनरली लोगों के राहू अच्छे होते नहीं तो राहू ऐसी तैसी गरते है गिफ्टिंग में कैश कैसा है क्योंकि बहुत चलन है बहुत जगाओ के उपर वो कहते है भाई गिफ्ट गिफ्ट दे ये पैसे बगड़ ले आज अपनी मर्जी से ले लिए हो देखो अब इस पर एक बहुत बड़ा कि प्रमोट होता है ये तो टेक्निकल हो गया मैं आपको एस्ट्रोजिकल रिजन बताता हूँ जो पैसा है ना पैसा पैसे को किसी भी चीज में कनवर्ट कर सकते हो तो पैसा अगर हम एस्ट्रोजिकल ही बात करे तो किसी भी प्लानेट को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा नौ प्लानेट यहां खड़े है ये पैसा आप उसको केतू भी बना सकते हो आप उसको कुछ भी बना सकते हो अब मालो आपने किसी को पैसा दिया उस पैसे से अब यहां बैगर की बात करते है example समझाने के लिए मालो आपने किसी बेगर को 10 रुपे दिये उस 10 रुपे से अगर उस बेगर ने ब्रेड का बैगेट खरीदा बिस्किट खरीदा, आटा खरीदा दूद खरीदा, पैसे मिलाके तो वो पैसे अगर आपके उसके अच्छे किसी काम में गए तो उसका पुन्ने आपको लग जाएगा लेकिन अगर उस बेगर ने आपकी इंटेंशन जो मरजी हो आप उसके अच्छे के लिए दे रहे हो लेकिन अगर उस बेगर ने उस 10 रुपे से बीडी का बंडन खरीद लिया दारू खरीद ली नशागर लिया कोई भी गलत काम में वो पैसे यूज हो गए उसका कार्मिक डेप्ट भी आपको बुगतना बढ़ेगा क्योंकि आपने उसके हाथ में पावर आफ ट्रांस्फोर्मेशन ले दी कि भाई जो तेरा मन करेकर मैं मेरे को जो लगेगा तेरी मर्जी इसलिए कभी भी पैसे इन लेते जनरली रिष्टेदारों की बात आती है जहां पर लिफाफे वगरा दिये जाते हैं अब उसमें आप इतना दिमाग कहा लगाओगे कि वो पैसा कहा जाए नहीं एक एस्ट्रोजर आए मेरे था वो दिमाग खराब कर गए वो रात बर दिमाग में भूंते रहे वाली बात उन्होंने बोला बच पर सुनते वारे कोई किसी का पैसा लेके नहीं जाएगा उसको बार बार जनम लेना बढ़ेगा उसका पैसा लोटाने के लिए अब मेरे दिमाग में मैं थोड़ा सोचता रहता हूं इस सारी चीज़ों को क्योंकि पहले मैं विल्कुल निमानता था अमना मान रहूं तो फिर पर सोच रहूं कि क्यों हो रहा है तो मैंने देखा कि भाई मेरे को कोई शादी के तने कोई सगन दे के गया था अब उसको सगन को लटाने के लिए नगो फिर से चनम ने नपड़ेगा नई भाई यह तो गलता हूं इसमें भी न हम बेक में चलते हैं थोड़ा पास्ट में चलते हैं पहले क्या होता था, लोगों पे पैसे नहीं होते थे, जब शादी होती थी न, तो सारे रिष्टेदार थोड़े-फड़े पैसे मिलाके शादी गरा करते थे, हमारे हिंदुस्तान में पुराने जमने से प्रधा का चलती आ रही है, खर्चा सारा लड़की के बाप को करना है, लड़की के बाप राजा, लड़की के बाप को सारा खर्चा करना है, अब तो खरी टरेंड खतम हो गया है, अब तो सब एकवल-एकवल खर्चा होता है, विट जो पुराना चलता आ रहा था, अब इसके अंदर क्या होता था, जब भी कोई व्यक्ति शादी अटेंड करने जा रहा है ना, उस अज से आज हम भी एक शादी अटेंड करने जाते हैं, अब मालो हमारी मेंटालिटी क्या होती है, कि यार ये बंदा है, इस गोटल में इसने बुलाया है, भाई इसकी तीने जार रपी की प्लेट है, तो हम तीन बंदे जा रहे हैं, तो पहले तो हम कोश जा रहा है ये एक काइंड ओफ एनरजी एक्स्टीन जा, फॉरण कल्चर पते क्या है, फॉरण कल्चर में जब शादी होती है, फॉरण कल्चर में जो दुला दुलन है, वो पते क्या बोलते हैं, ये भाई दारू हमारी तरफ से, खाना तूम मैंने चनल जा रहे है, वहां और फ्रेंड को किया बोलते हैं कि भाई, drinks are on us, खाने के स्टॉल्स लगें, वा आपको पैसे देखेंगे खाना है, शादी में आपको पैसे देके खाना है बहुत था कर सकते हो, वो बाइसके भी दारू फृपरी मिल जाएगी वह वह भी 2 पैक, तीसरे पैसे देने पड़ेग उसको भी क्या रोग सारोगा अब अब हाइपोटेकली मान के चुनते हैं हर एक की रिषिदार पे कोई ना कोई गलात आदमी होता है जिसने गलत तरीगे से पैसे कमाए है या कुछ भी किया है तो अब उसके घर की शादी है दूमदाम से कर रहा है बंदा शादी अब कोई वह देखे आना चाहिए ना तो जैसे अगर किसी की रिष्टतारी के अंदर अगर लंगर हो रहा है उसने लंगर कर आया तो वह भी कार्विक एक्स्चेंज कर रहा है उसका कोई दिखती है लंगर तो ऊपर वाला दे रहा ना लंगर में तो क्या हो रहा आपने एक बर बगवान प्रिषाद तो थो सारा भगवान को प्रिष्थ है न, ठीक है तो उसका हमें कोई पैसे थोड़ी देने हैं वह तो ऊपर वाले ना खाना और उपर वाला दे रहा है तो जो मंधारे चल रहे होते हैं ़ो रहता हैं वंधारे में को दिखत कि अ तो आपने पहले बगवान को भूग लगाया, वो खाना आपने मंदारे में मिला दिया, अब वो आपका थोड़ी देगा है, मंदारे आप तो उसका प्रशाद हो गया, तो वहाँ पर बट रहा है, तो उसमें आपको फोएड़त नहीं देगा, वह आपसे टॉपिक यूबर आ डाउनलोड गरी, कमपास खोलके उस आप में और अंदर से घर के बाहर की तरफ गए, घर के अंदर खड़े होके, बाहर की तरफ जबाब जा रहे हो, तो सामने कौन से दिशा है, यह आपकी तरफ की फेसिंग है, अंदर ऐसे कमपास लेके खड़े होए, बाहर की तरफ जात लगानी, आपकी southeast या south facing है, तो आपको red color की light लगानी है, आपकी southwest facing है, तो आपको yellow और white की combination में light लगानी है, west facing अगर घर है, northwest facing अगर घर है, तो आप white और blue की combination में light लगासे, यह best है, यह तो सही है, अगर किसी का extended मेरे ऐसे दिमाग में आ रहा है, मैं थोड़ा सा वास्तू मे थोड़ा अच्छा हो चुका हूँ, तो मैं अच्छे कोश्म हो सेकता हूँ, किसी का अगर extended नहीं है, जैसे मान के चलते हैं, हमारा ऐसे फैला हुआ है office, ऐसे कम है, अगर मुझे यह zone बढ़ाना है, तो इस zone के लिए भार light लगाता है, वो internal balancing होती है, जब external आप light लगा रहे temporary है न, ठीक है, और अगर कोई paint करा रहा है, तो zone का color, facing के साब से, वोई color कराना चाहिए, और अगर logically देखा जाए, तो हर एक बंदा, अलगला है, रंग दिरंगे color नहीं कर सकता, तो कोई ऐसा color, जो हर जगा चल ले, off-white green, beige, समझना चलेगा, ठीक है, off-white color कराओ, cream color कराओ, अगर मैं payment की बात करके चलू, एक और खोश्वत निकल के आ रहा है, बहुत साई लोग कहते हैं कि भाई payment देनी है, दिवाली बात देगे, दिवाली के time पे पैसे नहीं देने है, लक्षमी चली जाती है, तो क्या ये काम करता है? नहीं, ये काम नहीं करता, ये एक बहुती गलत धारना है लोगों की, दिवाली बेना, आपको अगर, actually में अगर मलब लक्षमी जी को attract करना है न, जितनी payment, maximum payment आप लोगों की उतार सकते हो, जितना आपके ऊपर करजा है, मलब clients की जो payment आपने देनी है, जितना आप उसको कम कर सकते हो न, उतना आपके लिए अच्छा है, क्योंकि क्या होता है, जब आप अपने ये payments उतार देते हो न, तो अब आपके आपने तो लेना है, करजा कुछ नहीं आपके उपर, आना होना चीए, देने वाला सारा दे के नक्की करो, और दिवाली पे न, लक्षमी जी पे क्या है, आपने सुना होगा लक्षमी जी के पैर लगे होते हैं, लक्षमी जी कभी भी पैर लगे होते हैं, रुकती नहीं है के जगे पे, चली जाती है, मूविंग है, तो पते क्या होता है, आप लक्षमी जी को स्टोर करके रख ही नहीं सकते, लक्षमी जी का स्वरूप ह ऐसा है कि वो moving है आज लहीं तो कल उन्होंने travel मूव करना ही है इसको अगर हम positive sense में logically बात करे ना तो लक्षमी जी का आदान प्रदान जरूरी है मतलब transaction जरूरी है ऐसा लिए कि हम नहीं दे रहे भाई तुम दे दो हमें तो भाई सामने में देना फिर अर्शे नहीं नहीं थोड़ा था उपाई बताओ मान लो आपके पास घर पर काफी सारी savings है और आपको उन पैसों को कहीं पर खर्च करना नहीं है ठीक है क्या आपके पास आपको खर्च नहीं करना तो उसका थोड़ा था उपाई है उसको जादा समय तक अपने पास मत रख आप पते क्या गरो ट्रेडिंग करने चालू करतो गोल्ड में आप क्या करो गोल्ड खरीद लो उस पैसे आदी रात को cash हो जाता है माल दो आपको पास 7 लाग रुपे बढ़े हैं 7 लाग रुपे में आप तो खेर 7 लाग 7,000 हो गया 7 लाग 7,000 हो गया 7,000 आपको 100 ग्राम सोना मिलता है 100 ग्राम तो सवाल ही ना बढ़ना ही बढ़ना है 100 ग्राम सोना लेकर रख लो कैस में पैसा मत रखो जब थोड़ा बढ़ जया है सोने को बेच के cash कर लो फिर थोड़ा था नीचे गिरे फिर move on करते रहो लाक्षमी जी को जो है ना movement में रखो अपने लाइप में हमेशा movement में रखना जड़ूरी है प्यार है ना लाते रहो अपने अपने ही घर में चलाते रहो अगर मैं पिछली दिवाली की बात करके जो लो हूँ तो उस चांट पे ना किसी ने में को एक चीज़ रेकमेंड कर रही थी मैंने के नहीं तो उन्होंने में को बोला कि पारत का उलू लेलो और इस चीज़ और ले लो, उनकी पूजा करनी है साथ में, उन दोनों को फिर अलग कर देना है, तो लोजिकली, लक्षमी जी और उनका बहान, पहले इक हटा रखना है, फिर इसके बहुत अलग कर देना है, तो इससे लक्षमी जी भाग नहीं बाएगी, आपने लक्षमी जी को क रखी है, भाई लक्षमी जी का वाहना इसलिए उल्लू है, ये सारी बाते उल्लू ही करते हैं, तो ये सब ना बकवास चीज़ें हैं, कि लक्षमी जी को आप कैद कर लोगे, या कुछ कर लोगे, एक व्यक्ति, कितना, कितना था उनकी नेट वर्थ, जो आज जीरो है, की सारी चीज़े मैं मिलीउन नहीं करता हैं, इन सब चीज़ों पर लक्षमी जी को लग कर दो, कि आप के अप है, या क्योंकि तंत्र काम करता है, क्योंकि अभी दिवालिय । तंत्र काम करता है, तंत्र क्या है, तंत्र basically, तंत्र is a system, लूप है, एक ना, कि एक चीज़ बा ज्यादा negatively ही use करते हैं, ठीक है, अपना purpose क्या है, अपने को positive way में use करना है, तंतर को, positive way का तंतर क्या है, simple सी अगर हम बात करें, raw material आया, machine पे चड़ा, दूसरी machine पे चड़ा, packaging हुई, dispatch हो गया, payment आ गई, फिर raw material आ गया, machine one, machine two, तंतर create हो गया न, यह तंतर create हो गया, घर की अ office गए, बच्चे school गए, बढ़ाई करकी आए, अपना बढ़िया चल रहा है, रात को आए, सारे खुश है, खाना खाया, enjoy किया, हो गया, same routine, ठीक है न, यह तंतर है, अगर किसी भी zone में, किसी भी दिशा में, अगर आपके घर में, office में, factory में problem आईगी, विसकीर क्या होगा, यह तंतर ब्रेक हो जाएगा, नेगेटिव तंतर जो किया जाता है, वो basically एक particular व्यक्ति को किसी चीज में बांधने के लिए किया जाएगा, कि मैं इसको इसमें बांध दू, बलब एक में stuck हो जाए यह व्यक्ति, simple, और मैं आपको बता दू, तंतर किस पे होता है, तंतर हमे आपकेस अधे नहीं काम करता है, जाएगा,rils और, पर लिएक सब्रेट किसा दू, आपकेसा दू, दिकन्टर, नहीं काम करता है, तंतर की घरज बांधने को, क्या गडाता है, वो चीझ है, आपकेसा द llegó किन्हें पहलाना ओकर और थे मंधने काम, तंतर कशुने कभा तंतर्क तो हम दिवाली पे देखते हैं, चौक के उपर बहुत सारी चीज़े बढ़ी होती है, वो क्या है न, नेगेटिविटी के लिए, किसी व्यक्ति को अटकाने के लिए, वो सब चीज़े की जाती है, अब जैसे मालो आपको अगर चेक करना है, for example, कि आपके उपर किसी ने तंत् का सिंपल सा एक छोड़ा था उपाए, उपाए गया है, एक, आपके सर में हमेशा भारीपन रहेगा, ठीक हैं, आपको हमेशा सरदर्द जीव सा फील होगा, दूसरा, आप बे बजा ठके ठके फील करोगे, लथार्जिक फील करोगे, आप, आपकी रिपोर्ट्स नॉर्मल ह हैं, बट आपको लगेगा किया आप बिमार हो, आपको कोई भी चीज, आपको रोटी खाने का मन नहीं करेगा, आपको कोई चीज अच्छीन लगेगी, आपको 24 गंटे आप डिप्रेशन की फील, रोने का मन करेगा, अननेसेसरी लाइफ में जगडे हो रहे हैं, कोई-कोई पढ़ोगा आप, अनमान 40 में आज कोई तंत्र ने डिक सेना, आपको अनमान 40 में अनमान 40 में बढ़नी हैं, और बजरंग बांड एव्रीडे नहीं पढ़ना, जब आपको लगे गहा बाई, मुसीबत ऐसी है कि10 लगीर नहीं हो रही, तो अनमान 40 में के बाद बजरंग बा जाता है, एक चौक के उपर नीमी पड़ा होता है, उपर से काड़ी जाती है, फिर उसक बंदे के अंदर फुझेस हो जाता है, उसको यह चीज़े होती है, आप मेहन्दिपूर बाला जी जाओगे तो आपको नॉर्मली अराम से देखने को मिल जाएंगी यह सब चीज़े, ब बुरी शक्तियां भी उतनी ही जादा एक्टेव होती है, दोनों का साथ साथ चलती है, अब अमावस्यागी रात है, दिवाली जो है वो अमावस्यागी रात पे आती है, वो पंदेरा, तो अमावस्या जो है वो बुरी शक्तियों के लिए बहुत जादा मनलब एनरजी जाती है तो इसलिए ना ये थोड़ा सा एवाइड करना जी एक और लोग पता पहले क्या करते थे दिवाली के दिन पूजन होता था पूजन करा और उसके बाद क्या करते थे अपने घर को लॉक करके न रिस्टार होगे पैर चुने चले रहे चाचा मामा की चले पैर चुने महूرت कर रहा है लक्ष्मी जी के आगे हाग जोड़ के रिक्वेस्ट करे लक्ष्मी जी आ जाओ और महूरत करते ही ताला मार के तारोगे चले रात को 12-12 कोजे आ रहे फिर खिड़के आएक बैठे हैं कि आईगी लक्ष्मी जी ये भी बंद करते हैं मैंने अपने घर पे आज से लग भग 2011 में मैं वास्तु में आया था, 12 में मैंने इंग बंद करा दिया, 2012 में न मैंने ये सिस्टम बंद करा दिया, मैंने क्या पापा को बोला, मैंने गवापा देखो ऐसा है, हमने अभी लक्षिरी पूजर्ण को उरत किया, ठीक है, अब अब हम घर का ताला लगा के रिस्टार हो के जा रहे हैं, मैं गा कल गोवर्दन है ना, कल चुट्टी है, जिनके दो रिस्टार है उनके घर में चुट् बनता ही है, खाना हम अंकुट का परशाद आई जाएगा, गो अरदन की पूझा सुभे ममी ने करनी है, वो भो जाएगी, वगर जो भी रिष्टर होगे जा रहा है ना कल्च नेगे, आज के दिन हम कहीं नहीं जाएंगे, तो वो भी बंद कर देना जी, अपने घर छोड़े क भी जलाने है, बच्चों के जाएगा, छे से आट का मूरत है, आट से अटार बिजा फ्री होगे, और इसमें ट्राइवलिंग, बैंकर जाम, एक मूरत में और सुना रात का मूरत, सिंग लगन मूरत, ग्यारा बारा बज़े जो होता, सिंग लगन मूरत बोलते हैं उसको, ज बहुत बड़ा बनना है, वो सिंग लगन मूज़न करते हैं, वो रात के एक बज़े से लेकर, टीन मूजे की बीच में होता है, वो अलग-अलग तिति पे अलग-अलग होता है, वो मैंने भावी की वीडियो पे सारा होता है, गुरत, तो उसका, वो तन्जित नेगिटिव तो नहीं होता है, ऐसा कुछ तो नहीं होता है, वो तो बहुत अच्छा होता है, और वो घर के अंदर ही, घर का करना है या ओफिस का? दुर्गामाता की आरती, आपको और की सीखनी है, और की पस, ठीक है, तो जैसे मैंने बचपन से देखा पापा के ओफिस में ही, पंडिजी आते थे, वो पूझा करते थे, मैंने अपने भी चुप किया, तो हमने भी ऐसी शुरू किया, तो क्या जरूरी है पंडिजी? नही पंडिजी का सीखनी क्या होता, जैसे मुझे भी एक नई चीज कंसर्ट मता लगा, तो कि बात ये शुरू ही है, जरूरी दिवाग में आया, मेरे ओफिस के नीचे वाला जो ओफिस है, हमें बड़ा मंदिर है, जैसे हमारा मंदिर है, वैसी मूर्ती है, बड़ी-बड़ी उनके रोज पंडिजी आदे है, रोज पूजा होती है, शंक मंग बचता है, रोज, बट वो री बैठते मुझा में, पंडिजी नहीं बैठते मूझा में, मालिक नी बैठते है, ओफिस के, वो रोज नी बैठते होंगे, तो क्या हो, इसका क्यों लुजिक, बदला, वो अगर कोई भी मूर्ती घर में है, किसी भी बगवान की, तो वो मूर्ती जो है ना, कहा जाता है, कि उस मूर्ती को बिना प्राण प्रतिष्था गया आप अपने घर में नहीं रख सकते। पहली बात तो अपने घर में इतनी बड़ी मूर्ती रखनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि आपके घर में, मालो, for example, आप घर में अंडे खा रहे हो, मालो, आप घर में नौनवेज खा रहे हो, गलत है, ठीक है, दूसरी चीज, मंदिर के लिए, मलब मंदिर के लिए गलत है, दूस प्रतिष्ठा करके रखी जाती है, ठीक है, अब मंदिर में जो बड़ी मूर्तियां होती है, प्राण प्रतिष्ठा का पते क्या मतलब है, एक बोड़ी, वो मूर्ति एक बोड़ी हो गई, उसमें हमने मंत्रों द्वारा ईश्वर की आत्मा को विराजमान कर दिया, अब वो सिरफ मूर्ति नहीं है, पहले डिफरेंट फोटो थी, प्राण प्रतिष्ठे बाद मूर्ति अलगी दिख रही है, ऐसा लग रहा जीवित हो गई है, वो प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, अब क्या होता है, अगर आपने एक मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कर दी, तो परमात्मा जो है, उनकी सेवा तो उन्हों नहीं करनी है, जिन्होंने प्राण प्रतिष्ठा कर रही है, अब सुबह जो भगवान को नहलाना, बस्तर चेंज करना, फिर उसके बाद भोजन कराना, अब क्या होता है, हम तो सुबह एक बार ना लिये, उसका पूरा दिन चल र परमात्स है, लेकिन जो भगवान है वो दिन में तीन बार ना आते है, उसस ब्रक्षट के बाद भी नहाएंगे, उन्हों के बाद भी नहाएंगे, वो डिनर के बाद भी नहाएंगे, फिर शोईंगे, ये कुटा है, तो वो सारा प्रोटोकॉल फोलो करना बढ़ता है, आभी में घर पे शुफ्ट हुआ तो हमने हवन करवाया हवन के टाइन पर पंडे जी ने बताया कि हम भी नीचे पूशा करते हैं कभी वो होते हैं कभी वो कहीं गई होगी तो सबसे पहले थैंक यू अच्छा है बहुत कुछ सिखने को मिला होगा डी क्लेटरिंग समझ में आ इसको भी साफ करना है थैंक यू वन सब्सक्राइब फिर जल्दी मिलते हैं इनकी वीडियो एक और आने वाली है जल्दी एन्नाउस्मेंट करेंगे उसकी और मैं आपको पहली बता रहा हूं कि हम एक और नया चैनल शुरू करने वाले बहुत ही जल्दी उसकी वीडियो की ही शुरू हो चुकिये शुरू होगे जन्ती अब इसका रीजन पता है कि मैं ने चैनल क्यों शुरू किया थाई लोगों को ऐसा लगता है कि मैं रूड गोलता हूं गैस से बत्तमीजी करता हूं अब मैं दिल्ली का हूं आप भी दिल्ली के तो आपको पता है तो वोन ऐसी ह तो ऐसे दिमांग में एटुआ मेरा जो टॉलेट है वो गदेवाले गर में नौर्थीस का है तो हान आ रहा था मेरे दिमांग में एडिया आप ये करना है और करेगे नौर्थीस का टॉलेट अच्छा नहीं होता इसके उपर हम बाद में बात करेगे हम कुछ कर रहे है उसके उपर बागी आप पता दो भाई आपको रूट तो नहीं लगता मेरे को नहीं लगता भाई मैं भी दिल्ली गाऊ ना वो शाइद मेरे को लगता है वो गलत ओडियोंस को डिलिवर हो गई ऐसा नहीं है देखो ऐस मेरे नहीं चीज देखी है लोगों के अंदर ना बडास बहुत जादा है बहुत ज़यदा बडास है ना वो घर पे निकाल पारे ना वो ओवेस में निकाल पारे ना वो भार निकाल पारे वो क्या रहे है वो YouTube पे comment कर रहे है अभी मैंने लेटेस्ट नाइक मेरे एक वीडियो डाली नौर्थीस टॉलेट पे उस पे साड़े नौलाख वियूज आये मेरे ख्याल चे तीन-चार दिन में ठीक है, शौट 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 थी, 60 सेकेंड चीट उसमें मैंने से बात बोली, नौर्थीस्ट में मंदिर नहीं हो आया है, कि नौर्थीस्ट में बैठ कर वो संस्क्रित का स्लोक मेरे को याद नहीं आ रहा, वो कुछ होता है कि इशान्यम, ध्यान्यम ऐसा कुछ स्लोक है, नौर्थीस्ट में बैठ के अगर आप ध्यान करते हो ना, तो ध्यान की प्रतिक्रिया में आप परमात्मा से लेकिन नौर्थीस्ट मूर्थियां रखने के लिए नहीं है, मूर्थियां रखने के लिए, पोटोस रखने के लिए, मंदिर बनाने के लिए वैस्ट है, क्योंकि सारे मंदिरों में सब कुछ वैस्ट वैस्ट, अब वो क्या है न, पुराना जो कंडिशनिंग माइंड की, East-facing, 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 चलने जा रही है, उसका कोई इलाज नहीं है, तो इसलिए ना, मैं तो आपको रिकमेंड गरूँआ, कि आप दिवागी मत लगाऊ, YouTube पर नहीं एक वो फीचर है, Hide User From Channel, उसको हमारी वीडियो से दिखे हैं, ये बात आत्से में रेलेट कर पा रहा हूँ, वो वीडियो बेसिकली हुआ गया है, बेको नॉमली कभी जिंदगी भी इस चैनल पे इस चैनल पे, में चैनल बिसनस वाले चैनल पे, कभी कभार लोग आयते थे, बट यहाँ पे बेको हेट नहीं आई कभी भी, लोग कहते हैं, वाई, content बहुत solid होता है, बट वो वीडियो, तीन दिन के अंदर, चार दिन के अंदर, एक मिलियन चूगी, इस चकर पे, शायद, ग्रॉंग ओडियोंस आगी, और तरीगी नहीं होड़ी है, चलो टी है, इसको रही कीसते हैं, तैंक यू, जल्दी मिलेगे, तेरसे इनके साथ में, बाई, गुड़े शवागेर, गुद आपज, बुड मॉर्निक आप्टों, जब भी है वीडियो देख रहे हैं, जैहिन बने मातरम, दुआवे याद रखना,